दुनिया की दस सबसे चौका देने वाली जगह है दोस्तों कहने को तो हमारी प्रत्वी पर साथ अजूबे है लेकिन हम आपको बदा दें ये सिर्फ कहने की बात है क्योंकि अगर अजूबों की बात की जाय तो हम आपको ऐसे ऐसे अजूबे दिखा देंगे जिन्हें शायद ही किसी ने देखा हूँ अब जैसे कि आज की वीडियो में दिखाई जाने वाली इन जगहों को ही ले लीजिए ये कुछ ऐसी जगह है जो इतने ज्यादा अनोकी है कि इनके बारे में साइंटिस्ट भी अभी तक धंग से पता नहीं कर पाए है तो दोस्तो तैयार हो जाएए क्योंकि आज आप दुनिया की ऐसी जगहों को देखने जा रही है जो आपको पूरी तरह से चौका कर रख देगी बस अगर आपको इन जगहों में से एक भी जगह अच्छी लगे ना तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए दोस्तो आप लोगों ने मूवीज या फिर किसे कहानियों में ये सुना होगा कि कुछ लोगों के पास ऐसी शक्तिया होती है कि वो किसी भी चीज को पत्थर की बना देते है जिसमें आप नौर्णिया मूवी का एपान जलने सकते है और इसी तरह की एक कहानी भी हमारी पुरानी कथा में भी शामिल है लेकिन दोस्तो हम आपको बता दे कि इंग्लेंड के नौर्ट यॉक्शायर में एक गुफा है जिसे पेट्रिफाइंग वेल कहा जाता है जिसके पास मौजूद जरने पर कोई भी चीज अपने आप पत्थर बन जाती है और इसी चीज को चेक करने के लिए यहां आने वाले लोग इस जगह पर टेड़ी बीर, खिलोने और भी कई तरह की चीज़े छोड़ कर चले जाते हैं और जब वो कुछ समय बाद इस जगह पर आते हैं, तो देखते हैं कि उनका छोड़ा हुआ सामान अब पत्थर में तबदील हो चुका है वैसे दोस्तों, पानी से किसी चीज का पत्थर बनना एक नजर प्रोसेस है क्योंकि पानी में मिलने वाले मिनरल्स किसी भी चीज को पत्थर में तबदील कर सकते हैं लेकिन ये प्रोसेस होने में काफी समय लगता है पर इस जगह पर महस कुछ ही हफ्तों में कोई भी चीज पत्थर में बदल जाती है जो की काफी आश्चरे जर्कित करने वाली बात है और इस जगह की इसी खुबी के लिए लाखों की मात्रा में सैलानी हर साल उस जर्णे को देखने आते है दारवाजा क्ट्रेटर्स दोस्तो सन 1971 में तुर्कमेनिस्तान के एक रेगिस्तानी इलाके में लोगों को एक चोटी सी आग के लप्टे उठती हुई दिखाई दी जिसे देख वहां के मौझूद सभी लोग दंग रह गए और सबने सोचा की क्यों ना देखा जाए इस जगह पर क्या है जिस वजह से वहां के लोगों ने यहां पर खुदाई करना शुरू गी तभी उस जगह का एक बड़ा सा हिस्सा अपने आप ही खिसक गया और उससे भी ज्यादा हैरानी वाली बात ये है कि वहां काम कर रही मशीने भी इस गड़े में समा गई और तब से लेकर अब तक ये गड़ा निरंतर बिना रुके जल रहा है दोस्तो इस गड़े को देखने दुनिया भर से लोग आते है क्योंकि हर को ये जानना चाहता है कि बिना किसी वज़े के इस जगह पर आग का गड़ा कैसे खुद सकता है और इन्ही सब कारणों की वज़े से इस गड़े को यहां की लोग नर्क का दर्वाजा भी कहकर बलाते है दोस्तो ये जगह जितनी डरावनी है उतनी ही रहस्यमई भी क्योंकि अभी तक किसी को इसके बारे में कुछ पता नहीं चल पाया है कि ये गड़ा यहां पर क्यों बना और क्यों निरंतर जले जा रहा है दोस्तो पानी के फवारे से आती हुई पानी के बूंदे जितनी ही शांदार दिखने में लगती है उतनी ही शांदार उनकी आवाज भी होती है जिसे देखने के लिए लोग अक्सर पानी के फवारे बना कर उसका अनंद लेते हैं लेकिन दोस्तो हम मनुष्य ही पानी का फवारा नहीं बना सकते बलकि प्रकरती भी इतनी ताखत रखती है कि वो खुद से पानी का फवारा बना दे जी हाँ दोस्तो, प्रकरती द्वारा बनाए गए पानी के फवारे, जिने हम आम भाशा में गीजर भी कहते हैं जो दिखने में हम मनुश्य द्वारा बनाए गए फवारे से भी ज्यादा शानदार लगते हैं और इस दुनिया का सबसे प्रसिद्व फवारा आइसलेंड के हाउकाड लौर वेली में स्थित हैं और दोस्तो, जब इस जगह से पानी निकलना शुरू होता है, तो शायद आपको विश्वास ही नहो कि वो पानी सतर मीटर की उचाई तक चल जाता है और तो और जब ये शांत होता है, तो इसके उपर एक बड़ा सा पानी का गुबारा दिखाई देता है, जिस कारण नीला होता है और अगर इस फवारे की उच्छाल मारने की बात की जाए, तो आम तोर पर ये फवारा हर दस मिनट पर पानी की उच्छाल मारता है और अब आप खुद ही समझ जाईए कि हर दस मिनट में इस जगे के पानी को सतर मीटर तक उपर भीजने के लिए प्रकरती अपने अंदर कितना जोड लगाती होगी वेटोमो केवस दोस्तो सितारों से जगमगाता आस्मान भला किसे देखना पसंद नहीं होगा हर किसी को ये सुन्दर नजारा बेहत पसंद है लेकिन दोस्तो तब क्या हो जब धर्ती पर ही तारे जगमगाने लगे हाँ दोस्तो हम जानते हैं ऐसा होना असंभव है लेकिन बिल्कुल ऐसा ही नजारा तो देखना संभव है ना और ये संभव चीज हमारी प्रकर्ती की ही देन है जो कि आपको न्यूजिलेंड की गुफा में देखने को मिलेगी असल में दोस्तों ये एक ऐसी गुफा है जहाँ पर बहुत सारे फंगस पाये जाते हैं और ये फंगस रात के समय सितारों की तरह टिम्टिमाते हैं जिसका नजारा किसी का भी मन मोह सकता है अब आप खुद ही सोच लीजिए कि प्रकर्ती कितना अद्बुत खेल दिखाती है वो फंगस जिन्हें कोई पूछता तक नहीं उन्हें द्वारा फैलाए गई रोशनी हमें जन्नत का माहौल देती है और तो और दोस्तो ये भी कहा जाता है कि इस जंगल पर फंगस जितने ज्यादा भूखे रहते हैं उतनी तेज रोशनी फैलाते हैं याने कि प्रकर्ती इन फंगस को भूख से जितना ज्यादा तरपाती है ये प्रकर्ती को उतना ही ज्यादा रोशन करते जाते हैं जो कि अपने आप में बहुत अद्भूत बात है कैनो क्राइस्टेल्स दोस्तो आप लोगोंने तरह तरह की नदियों के बारे में सुना होगा लेकिन क्या कभी आप लोगोंने पांच रंगों में बहने वाली नदी के बारे में सुना है अगर नहीं सुना तो ये जान लीजी कोलंबिया के कानो क्रिस्टल्स में एकलोती नदी पाई जाती है जो एक दो नहीं बलकि पाँच रंगों में बहती है जैसा कि आप खुद ही देख सकते हैं कि ये नदी पाँच रंगों के पानी में बहकर कितने ज्यादा शांदार लगती है और इसी को देखने के लिए पूरी दुनिया से लोग चले आते हैं ताकि वो इस शांदार नदी को एक न एक बार अपने आखों से जरूर देख सके दोस्तों असल में इस नदी के अंदर पाँच अलग-अलग रंग की काई जमी होती है जिस वजह से उपर से देखने पर ये नदी कुछ इस तरह दिखाई दीती है और दोस्तों इससे भी ज्यादा चौका देनी वाले बात तो ये है कि दिसंबर से लेकर अगस्त के महीने तक ये पाचों काई अलग-अलग रंग में होती है लेकिन सितंबर आते ही सब अपना रंग बदल देती है तब हमें ये सुन्दन नजारा देखने को मिलता है जिससे चाहकर भी हम अपना मूह नहीं मोड सकते कुछ नहो लेकिन इससे एक बात तो पक्की है कि प्रकरती से बड़ा कलाकार कोई नहीं हो सकता मूवली केव दोस्तो रोमानिया के साउधन इस्ट पर एक जगह है जो पिछले 55 सालों से बाहर की दुनिया से पूरी तरह से छुपी हुई है और ना ही तब से कभी इस जगह पर सूर्य की रोश्णी भी पहुँच पाई है दोस्तो हम आपको बता दे कि इस जगह का वातावरन प्रकरती के बाकी इलाखों के वातावरन से बिलकुल अलग है दोस्तो इस जगह को जब खूज निकाला गया जब इसके आसपास हुआ कर स्पाउर प्लांट को सेट अप करने की तैयारी कर रहे थे और जब उन्होंने इस जगह को खूजा तो इस जगह की धरती पर उन्होंने कुछ टेस्ट किया ये देखने के लिए कि ये जगह कैसी है और क्या ये सुरचित है ये नहीं लेकिन अंजाने में एक रास्ता खुल लेया जो इस प्रत्वी की सबसे अजीबो गरीब दुनिया की ओड़ ले जाता है आप इसके महीन दर्वाजों से होते हुए कुछ गुफाओं के समूख को पार करके आप एक ऐसे चेंबर में पहुँच जाएंगे जहां सल्फ्यूरिक एसिट से भरी हुई एक पूरी जील है और उसमें से सड़े हुए कीडे मकोडों के दुरगंद आती रहती है इस जगह की हवा बहुती ज्यादा जहरीली है जिसमें हाइट्रोजन सल्फाइट की मातरा बहुत ज्यादा है और हमारे वातावरन में पाये जाने वाला कॉबन डायकसाइट इस जगह पर सो गुना ज्यादा मातरा में पाये जाता है लेकिन दोस्तो इस जगह की सबसे ज़्यादा चौका देने वाली बात ये है कि इतने खतरनाक वातावरण की होते हुए भी इस जगह का इको सिस्टम सर्वाइव कर चुका है और खोज करताओं को यहाँ पर 33 तरह की कीडे मकोडों की नसले भी मिली है जो इस जगह को छोड़कर पूरी प्रत्वी पर कहीं नहीं पाये जाते तो दोस्तो असल में कीडे मकोडों ने सल्फूरिक एसिड से बने वातावरण में रहने के लिए खुद को ढाल लिया है जो पत्थरों की ऊपर उत्पन होने वाली फार्म को खाकर जिन्दा रहते हैं पर दोस्तो कुछ भी कहिए ये जगह बहुती ज्यादा रहस्मई तो है ही उससे भी ज्यादा खतरनाक है लेक वो स्टोक दोस्तो अगर हम आपसे पूछें कि सबसे ज्यादा मुश्किल हालातों में जिन्दगी कहां पर पाई गई है तो आपको जवाब होगा स्पेस पर क्योंकि स्पेस एक ऐसी जगह है जहां पर ग्रेविटी बिलकुल ही काम नहीं करती लेकिन फिर भी इंसान अपने स्पेशल एकप्मेंट्स की मदद से वहाँ पर रहने में सफल हो पाते हैं लेकिन हम आपको बता दे कि सिर्फ अकेले स्पेस ही नहीं हमारी धर्ती पर भी एक ऐसी जगह मौझूद है जहां पर रहना तो लगभग नामुम्किन ही है और वो जगह और कोई नहीं बलकि अंटाक्टिका की लेक वास्टॉक है और ये सर्फेस पर नहीं है बलकि ये जील बर्फ के नीचे बर्फ के कई परतों से दबी हुई है और यहाँ पर किसी भी तरह कि जंदगी का होना बिलकुल नामुम्किन सा लगता है लेकिन जब इस जगह के बारे में विग्यानिकों ने रिसर्च की तो वो भी हैरान रह गए क्योंकि उन्हें ये पता चला कि इस जगह पर भी जंदगी मौजूद है क्योंकि इस जील के अंदर जहाँ ना हवा ढंक से पहुँचती है और ना ही सूरज की राशनी फिर भी इस जगह पर विग्यानिकों को करीब तीन हजार बैक्टीरिया के अलग-अलग लाइफ फॉर्म्स मिले हैं और वो इतने ज्यादा स्ट्रॉंग्स हैं कि वो किसी भी परिस्तिती में खुद को जीवित रखने में हर तरह से सक्षम है यहां तक की वो बैक्टीरिया जुपीटर भी आराम से रह सकते हैं ऐसे में ये जाहिर सी बात है कि इनकी किसी भी जगह की लाइफ स्पेंडिंग कैपसिटी हमसे ज्यादा है जो की वाकई बहुती ज्यादा चौका देनी वाली बात है दोस्तो ये जगह अमेरिका की मिनेसोटा राज्ज में है ये मौजूद लैक्सुपीरियर के उत्तरे किनारे के पास एक अजीब जहरना है जैसा कि आप साफ साफ देख सकते हैं कि यहां पर दो जहरने हैं जो एक चटान की वजह से एक दूसरे से अलग है इन में से एक जहरने का पानी तो सीधा नीचे गिर कर नदी में मिल रहा है लेकिन दूसरी जहरने का पानी एक गड़े में जाते हुए गाइब हो जाता है जी हां ये पानी नीचे तो गिर रहा है लेकिन उसके बाद ये गिर कर कहा जाता है इसका अभी तक किसी को कुछ नहीं पता चल पाया इसको पता लगाने के लिए विज्ञानिकों ने बहुत सर पीटा लेकिन अभी तक उन्हें इस जरने से नीचे उतरते हुए पानी का कुछ पता नहीं चल पाया यहां तक कि विग्यानिकों ने इस गायब होते हुए जरने के पानी में रंग बिरंगी बॉल और स्याही भी डाल दी ताकि उससे ये पता चल जाए कि ये पानी आखिर जाता तो जाता कहा है। लेकिन पानी तो दूर की बात है ना उन्हें बॉल का पता चला और ना ही स्याही का रिंगिंग रॉक्स ओफ पैनिसिल्वेनिया दोस्तो अगर इस दुनिया में पत्थरों की बात किशा है तो आपको ऐसे बहुत से पत्थर मिल जाएंगी जो किसी को भी चौका सकते हैं। लेकिन कुछ ऐसे पत्थर भी इस दुनिया में मौजूद है जो आपको चौकाने के साथ साथ आपको एक सुकून का भी ऐसास दिला सकते हैं। जी हाँ दोस्तों हम बिल्कुल सही बोल रहे हैं। युएसे के पैंसिलवेनिया राज्य में मौजूद ये पत्थर बिल्कुल ही मीठी आवाज की धुवनी निकालते हैं। जहां आप आम पत्थरों पर मारेंगे तो उनकी आवाज आपके कानों में सुई की तरह चुपेगी। लेकिन पैंसिलवेनिया में मौजूद इन पत्थरों पर आप कोई भी चीज मारेंगे तो उनसे एक प्यारा सा म्यूजिक निकलता है। हालांकि पहले ये जगह इतनी प्रसिद्ध नहीं थी। लेकिन जब से इन पत्थरों के बारे में लोगों को पता चला है। तब से भारी मात्रा में लोग इन अनोखे पत्थरों को देखने आते हैं। हालांकि ऐसा क्यों होता है? इसके बारे में तो अभी तक किसी को कुछ नहीं पता चला है। कालाची, दसलिपिंग सिटी। दोस्तों, ये कालाची नाम की जगह कजाकिस्तान में मौझूद है। और यहां पर कुई भी कभी भी सो जाता है। जहां नॉमल लोग मुश्किल से 10-12 गंटे ही सो पाते हैं। वहीं इस जगह के लोग अगर एक बार सो गए तो कहिए चार-चार-पांच-पांच दिन तक उनकी आँखी ना खुले। और कुछका तो आधी बौड़ी यानि की नीचे का हिस्सा ही सो रहा होता है। 2013 में इस जगह पर ये सब कावी बड़े पैमानी से हो रहा था। जब लोग अपना काम करते-करते सो जाते थे। और ये अजीब से सिच्वेशन हर उम्र के लोगों में पाई जाती रही। चाहे वो बच्चे हो, जवान हो या फिर बूड़े। लेकिन कुछ समय के बाद ये सोने की बिमारी धीरे-धीरे खत्म हो गई। पर ये अपने साथ ये सवाल छोड़ गए, कि ऐसा हो क्यों रहा था। हालांकि कुछ लोगों का कहना है कि यहां मौझूद यूरेनियम माईन की वजह से ऐसा हो रहा था। लेकिन विज्ञानिक पुखता तोर पर ये नहीं बोल सकते कि ये यूरेनियम माइन की वज़े से ही हो रहा है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज्यादा रोमांचिक लगी होगी। अगर हां तो अपना जवाब आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और साथ ही ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो को लगातार देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भुलें। धन्यवाद। तो यादान सेक्शन में बता सकते हैं।